अब ये तो आप सब जानते हो कि cos 45 डिग्री की वैल्यू 1 बाई स्क्वायर रूट ऑफ 2 होती है, बट ये वैल्यू आए कहां से, आज हम इसी पे बात करने वाले हैं, यानी कि इसके सिंपल डेरिवेशन को समझने वाले हैं। तो इसके लिए बस दो चीजें आपको मालूम होनी चाहिए। एक तो ये कि राइट आइसोसेलेस ट्रायंगल हम कैसे बनाते हैं, जो काफी सिंपल है, बचपन से आप पढ़ते आ रहे होगे इसके बारे में। इसके अलावा 10th की ये बेसिक सी डेफिनेशन मालूम होनी चाहिए, sine, cos, tan, cot sec, cosec की। और जाहिर सी बात है यहां हम कॉस के बारे में काम करने वाले हैं, तो इससे ही आपका काम हो जाने वाला है। तो अगर ये दो चीज आपको मालूम है तो आपको सारी बातें आसानी से समझ में आ जाने वाली है। तो चलिए देखते हैं इस चीज को कैसे आखिर हम साबित कर सकते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया कि सबसे पहले आपको एक राइट आइसोसेलेस ट्रायंगल बना लेना है। तो you know right isosceles triangle का मतलब होता है एक एंगल का 90 होना, और क्योंकि एक 90 है और किसी दो साइड्स आपस में इक्वल होंगे तो इन दोनों को मैंने इक्वल कंसीडर किया। जाहिर सी बात है ये तो इक्वल होंगे नहीं, हाइपोटेनस सबसे लंबे साइड्स होंगे, तो इन तीनों में से सबसे लंबी ये होगी, तो जाहिर सी बात है यही दोनों इक्वल होंगे। तो अब क्योंकि ये दोनों इक्वल है तो ये दोनों एंगल्स भी आपस में इक्वल होंगे। तो देखा जाए तो ये दोनों आपस में एग्जैक्टली 45 एंड 45 डिग्री होंगे, राइट। इतनी चीजें आपको मालूम होनी चाहिए जो नो डाउट क्लास सिक्स या सेवन्थ की ही बात है। तो आई होप ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। अब देखो कितनी आसानी से सारे एक्टिविटी को आप कंटिन्यू और परफॉर्म कर पाओगे। अब सबसे पहले आप ऐसा करो, इसमें से किसी एक साइड को आप कंसीडर कर लो एक्स या ए। तो चलिए इस बार हम ए कंसीडर कर लेते हैं। अब देखो क्योंकि ये ए मैंने कंसीडर किया तो ऑब्वियस सी बात है ये भी ए ही होंगे, क्योंकि ये दोनों इक्वल है आपस में। और अब क्योंकि ये दोनों ए है तो पाइथागोरस थ्योरम को यूज करके आप इस लेंथ को फाइंड कर सकते हो, और ये लेंथ आएगा, आप ट्राई करके देख सकते हो, स्क्वायर रूट ऑफ 2 आएगा। जस्ट मैंने पाइथागोरस यूज किया, मैंने सिर्फ एक को कंसीडर किया, इन दोनों को अपने आप मैंने निकाल लिया। अब देखो इसके बाद कैसे आप चीजों को डेराइव कर सकते हो। डायरेक्ट आपको आ जाना है कॉस की डेफिनेशन में, यानी कि cos theta that is cosine इसको भी कहा जाता है। तो cos theta is equal to B by H होता है। चलिए अब थीटा आप किसी एक को कंसीडर कर लीजिए, फॉर एग्जांपल मैं इसे कंसीडर करता हूं थीटा। तो थीटा के बदले आपको कितना रिप्लेस करना चाहिए, 45। तो cos 45 degree is equal to, अगर आपने इसे थीटा कंसीडर किया है तो जाहिर सी बात है बेस कौन सा हो जाएगा, ये बेस हो जाएगा। तो आप बेस को लिख लो डिवाइडेड बाय एच, एच का मतलब ये होगा, तो उस वैल्यू को आप कॉपी डाउन केयरफुली कर लो। अब सिंपल है, ये दोनों ए ए कैंसिल आउट हो जाएंगे और अल्टीमेटली आपको रिजल्ट दे देगा one by square root of two. अच्छी बात यह है कि इस तरीके से ना सिर्फ आप कॉस को डेराइव कर सकते हो, यानी कि cos 45 की वैल्यू तो आप निकाल ही सकते हो, इसके अलावा सेम फिगर को बना करके और ये डेफिनेशन को अगर आप जानते हो तो आप साइन के लिए काम कर सकते हो, चाहे इसके बाद टेन कॉट से कॉसेक कुछ भी हो, सबके लिए काम कर सकते हो, लेकिन यहां सिर्फ और सिर्फ आप एंगल यूज कर सकते हो 45 डिग्री, राइट। इसी तरीके से दूसरे वीडियोस भी बने हुए हैं, आप चाहो तो 30 डिग्री या 60 डिग्री के लिए भी परफॉर्म कर सकते हो। आई होप सारी बातें आपको समझ में आ गई होगी। डिटेल में अगर सारा Trigonometry आप पढ़ना चाहते हो तो फुल लेंथ वीडियो को आप चाहो तो वॉच कर सकते हो। प्लेलिस्ट भी आपको मिल जाएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में काफी कुछ आपको लिंक मिल जाएंगे। तो चलिए फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you.